Hi everyone, SOL ने फाइनली internal assessment के ऊपर एक नोटिस निकाल दिया है 10 फरवरी को। और इस नोटिस में क्या बात कही गई है दोस्तों, जो फर्स्ट ईयर के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के स्टूडेंट हैं SOL की बीए प्रोग्राम के अलावा, उन्हें बताया जाता है कि इनके internal Assessment जो होंगे इसके अंदर ऑनलाइन एमसीक्यू बेस्ड आपसे क्वेश्चंस आएंगे, यानी कि जो internal Assessment आपका होगा वो ऑनलाइन एमसीक्यू बेस्ड होगा। ये स्टार्ट होगा दोस्तों 20 फरवरी से और इसका डिटेल शेड्यूल जल्द ही वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट ये पूछेंगे सर बीए प्रोग्राम के असाइनमेंट नहीं होंगे क्या? होंगे बीए प्रोग्राम के भी, लेकिन फ़िलहाल बाकी के कोर्सेज़ के असाइनमेंट शुरू हो रहे हैं 20 फरवरी से। अब ये एमसीक्यू बेस्ड कहाँ आएंगे, कैसे होंगे, क्या होगा, कैसे करने होंगे, कितना टाइम मिलेगा, बहुत से डाउट्स आपके होंगे। इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा दोस्त। आपने एडमिशन के बाद से 2-3 महीने का इंतज़ार कर लिया है, थोड़ा सा 10-5 दिन का और वेट करो, ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। और इसका जो डिटेल शेड्यूल है, एज I said और as it is written in this notice, कि बहुत ही जल्द वेबसाइट पर रिलीज़ कर दिया जाएगा। ये नोटिस SOL की वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हो। मेन वेबसाइट पर आप जब आओगे और नोटिफिकेशन के सेक्शन में यहाँ पर नोटिस रिगार्डिंग internal Assessment आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब बात यह है कि भाई असाइनमेंट आपके होंगे, ये चीज़ कंफर्म हो चुकी है, इसमें अब कोई संदेह नहीं है। और असाइनमेंट आपके एमसीक्यू बेस्ड होंगे, एमसीक्यू बेस्ड ऑनलाइन होंगे। अब ये कैसे होंगे, इसके लिए क्या अलग से वेबसाइट पर लिंक आएगा या फिर स्टूडेंट डैशबोर्ड में ही आपके असाइनमेंट होंगे, इसके ऊपर अभी कोई क्लैरिटी नहीं है। उसके लिए गाइडलाइंस आएंगी आप लोगों की, थोड़ा सा इंतज़ार करिए। और 20 फरवरी से आप लोगों के ये जो online MCQ based internal Assessment है ये स्टार्ट होगा, तो आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार करें। प्लस बीए प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए भी जो भी फर्दर अपडेट्स आती रहेगी उसकी भी जानकारी आपको दी जाएगी। फ़िलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.